हेलो एवरिवन मेरा नाम मामी चक्र होती है मैं हेड़न एक कैंसर स्पेशेलिस्ट हूँ आज एक इंपोर्टेंट कोशेन हम डिसकस करने वाले हैं क्या तंभाकू या सिगरेट छोड़ने के बाद उन पेशेंट्स में कैंसर हो सकता है या नहीं और हो सकता है तो क्या यह बहुत एंटरस्टिंग सवाल है जो काफी लोग मुझे पूछते हैं सी बेसीकली यह पूरा डिपेंड होता है कि आपने जो तंभागू का सेवन है या तो सिगरेट या तंभागू फिजिकल फॉर्म में या जो भी फॉर्म में आपने अपने कंज्यूम किया है आपको यह समझना बहुत जरूरी है कि आपके शरीर ने कंटिनिउसली 10 साल तक लिया है और कितना लिया जैसे कोई एक बंडल या एक बीडी सिगरेट या एक पैकेट सिगरेट डेली लेता है पूरा एक साल तो वह वन पैकीयर मिनिम्म हो गया आपके शरीर से यह निकोटि एक महने से बंद कर दिया है, तो उसका रिजल्ट दूसरे महने में मिल जाओ, तीसरे महने में आपका cancer होने का पॉसिबिलिटी कता हुज़ा है, जर आपने लंबे समय तक ही है, जबी भी मैं लंबा समय बोल रहा हूँ, याने 6 महने से अधी, और डेली consumption किया है, आपको बुर इमिजेटली स्पेशेलिस्ट को दिखाना चाहिए, और से डायपसी करवाना चाहिए, जर उन्होंने अडवाइस किया, क्योंकि हो सकता है, वो अर्ली स्टेज और साइन और प्रेजेंटेशन ऑफ कैंसर है, औरल कैंसर है, तो इसलिए मेरा सभी लोगों से ये निवेदाद जितना टाइम आपने एक्शुली कंस्यूम किया है, मेरा टीम पूरां हेडन नेक में स्पेशलाइजड है, और हेडन नेक कैंसर रिलेटेड आपको कुछ भी क्वेरी और डाउट है, तो सिर्फ आप मैसेज करके हमें कनवे कीजिए, तो डेफिनिटली आपका मैसेज का उत झालाइम आपका